आपके सामने दो अकाउंट है, SBI बैंक का सेविंग अकाउंट और इंडियन पोस्ट का सेविंग अकाउंट। इस वीडियो में इन दोनों अकाउंट का कंपैरिजन करेंगे कि आपको किस बैंक में अकाउंट खुलवाना चाहिए। ध्यान रखिए, post office का जो ऑफिशियल अकाउंट है, ऑफिशियल का मतलब है जो post office का ये अकाउंट है। post office का एक आपने अलग अकाउंट सुना होगा, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, तो उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं। ये अकाउंट इंडियन post office में खुलता है, तो इस बात का आप जरूर ध्यान दीजिए। तो इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कि अकाउंट को किस प्रकार खोला जा सकता है। तो SBI बैंक के अकाउंट को आप ऑनलाइन योनो SBI ऐप के माध्यम से खोल सकते हो और इंडियन post office के बैंक अकाउंट को आप ब्रांच में जाके खोल सकते हो। इसे ऑनलाइन खोलने का कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। अब बात करते हैं कि कितना बैलेंस मेंटेन करके रखना पड़ता है आपको। तो SBI बैंक के अकाउंट में आपको जीरो बैलेंस मेंटेन रखने होंगे और इंडियन post office में आपको पाँच सौ रुपये न्यूनतम जमा करने होंगे, नहीं तो आपका अकाउंट बंद हो जाएगा, नहीं तो आपको पेनल्टी लगेगी। इन दोनों में कुछ भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर केस में आपको पेनल्टी लगेगी, आपका अकाउंट तो बंद नहीं होगा। अब आपने अकाउंट खुलवा लिया इनमें, उसके बाद में आपको मिलेगा डेबिट कार्ड। तो SBI बैंक में जो न्यूनतम डेबिट कार्ड होता है, न्यूनतम का मतलब है लो वेरिएंट डेबिट कार्ड। तो लो वेरिएंट में आपको दो डेबिट कार्ड देखने को मिल जाते हैं, क्लासिक डेबिट कार्ड व ग्लोबल डेबिट कार्ड। तो इनका एनुअल मेंटेनेंस चार्ज व इश्यू फीस क्या है, वह है एक सौ पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी। जीएसटी लगता है अठारह प्रतिशत, तो इसका टोटल अमाउंट हो जाएगा एक सौ सैंतालीस रुपये और पचास पैसे। और बात करें इंडियन post office में आपको जो डेबिट कार्ड मिलता है उसका कितना चार्जेज है, तो बिल्कुल समान है, एक सौ सैंतालीस रुपये और पचास पैसे। ध्यान रखिए, ये जो मैं चार्जेस बता रहा हूँ वो लो वेरिएंट डेबिट कार्ड के चार्जेज है। यदि कोई आप हाई वेरिएंट का डेबिट कार्ड ले लेते हो तो आपको ज्यादा चार्जेस देने की जरूरत पड़ सकती है। अब बात करते हैं interest rate की। तो देखो, आपने बैंक अकाउंट ओपन करवा लिया, अब उसमें आप रखोगे पैसे, तो पैसे रखने पे आपको कितना ब्याज मिल रहा है। तो यदि आप SBI बैंक में अकाउंट ओपन करवा लेते हो तो आपको टू पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत का ब्याज मिलेगा। और बात करें post office के अकाउंट में तो आपको चार प्रतिशत का ब्याज मिलेगा। तो आपको ज़्यादा इंटरेस्ट कहाँ पे मिल रहा है, इंडियन post office के सेविंग अकाउंट में। तो आप यहाँ पे अकाउंट ओपन करवा सकते हो, लेकिन इसका डिसीजन आप वीडियो के लास्ट में लीजिएगा और मैं भी आपको बता ही नहीं वाला हूँ। लेकिन जो ये interest rate है इसमें थोड़ी सी ट्रिक है। वो क्या है, SBI बैंक में आपको जो इंटरेस्ट मिलता है वो आपके खाते में क्रेडिट कब किया जाता है, हर तीन महीने के लास्ट में। लेकिन इंडियन post office के सेविंग अकाउंट में आपको interest rate केवल एक ही बार मिलेगा, इकतीस मार्च को। यानी इसमें जो आपको पूरा कंपाउंडिंग लगा के जितना इंटरेस्ट मिलने वाला है वो इकतीस मार्च को ही आपके खाते में क्रेडिट किया जाता है। इसमें हर तीन महीने में, हाफ ईयरली, क्वार्टरली कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है, केवल आपको इकतीस मार्च को ही इंटरेस्ट आपके खाते में क्रेडिट किया जाता है। लेकिन यही तो बात देखने की जरूरत है कि आपको ज्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है यहाँ पे चार प्रतिशत, वहीं पे आपको SBI bank two point seven five प्रतिशत का ही ब्याज दे रहा है। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब इन बैंकों में यदि आपने अकाउंट ओपन करवा लिया तो अब बात करते हैं एफडी की। तो यदि आपने एफडी करवा ली तो आपको एक साल की एफडी के लिए SBI बैंक में फाइव पॉइंट थ्री जीरो प्रतिशत का ब्याज मिलेगा यदि आप एक साल के लिए एफडी करवाते हो। और बात करें इंडियन post office के सेविंग अकाउंट में तो आपको 5.50% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा यदि आप एक साल के लिए एफडी करवाते हो। तो एफडी की बात करें तो इंडियन post office में अकाउंट ओपन करवाना सही रहेगा। अब बात करते हैं कि ये एटीएम मिलेगा आपको, तो एटीएम से कितनी बार एटीएम का प्रयोग करने पर फ्री रहेगा। यानी आप ऐसा तो नहीं है कि महीने में 10 बार जाके एटीएम से पैसे निकाला वो बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं लगेगा। यह पहले होता था, लेकिन आरबीआई ने इसकी लिमिट लगा दी है। तो ध्यान रखिए, यदि आपके पास SBI बैंक का कोई डेबिट कार्ड है तो महीने में आप 4 बार फ्री कैश निकाल सकते हो, चाहे वो SBI के एटीएम से निकालो चाहे किसी दूसरे के एटीएम से निकालो। तो समझ में आ गया। अब बात करते हैं इंडियन post office का आपके पास डेबिट कार्ड है और इंडियन post office का ही एटीएम मशीन है, तो उसमें आप 5 बार फ्री कैश निकाल सकते हो, चाहे वो मेट्रो में हो चाहे नॉन मेट्रो में हो। अब बात करते हैं कि इंडियन post office का आपके पास एटीएम कार्ड है और कोई जो मशीन है एटीएम मशीन वो किसी दूसरी यानी आईसीआई या एचडीएफसी या SBI की है, तो उसमें आप कितना कैश विड्रॉल कर सकते हो। तो 3 बार आप मेट्रो में और 5 बार नॉन मेट्रो में दूसरे एटीएम से पैसे निकाल सकते हो। तो आपको समझ में आ गया होगा। यानी कोई अदर एटीएम हो तो उसमें मेट्रो के लिए 3 बार फ्री है और नॉन मेट्रो के लिए 5 बार फ्री है। अब बात करते हैं welcome kit की। बड़ी खुशी होती है अकाउंट ओपन कर लें, उसके बाद में जब इंडियन post office का जो कर्मचारी है उसके द्वारा फोन आए कि सर आपकी welcome kit आ चुकी है, तो welcome kit में आपको क्या क्या मिलता है। तो बात करते हैं SBI बैंक में, तो केवल आपको डेबिट कार्ड मिलेगा। और ध्यान रखिए, यदि आपने ऑनलाइन अकाउंट ओपन करवाया SBI बैंक में और SBI में ऑनलाइन अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आपकी वीडियो केवाईसी होगी, तो वीडियो केवाईसी में आपके साइन भी कैप्चर कर लिए जाते हैं, तो आपको चेकबुक भी मिल जाएगी। और बात करें पासबुक की, तो SBI बैंक में पासबुक लेने के लिए आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। अब बात करते हैं इंडियन post office में, तो इसमें जो आपको welcome kit आती है उसमें चेकबुक तो नहीं मिलती है आपको, लेकिन पासबुक व एटीएम कार्ड जरूर मिलेगा। और पासबुक लेने के लिए आपको post office जाना ही पड़ेगा। तो ये था इन दोनों अकाउंट का फुल कंपैरिजन। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी बैंकिंग नॉलेज के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।